अगर आप रोड में चलते होगे, ट्रैवल करते होगे या आप कहीं भी जाते होगे तो आपने अलग-अलग इस तरीके के milestone को ज़रूर देखा होगा। कभी-कभार हम ट्रैवल करते हैं तो हम गूगल मैप का भी यूज़ करते हैं, बट कई बार आज भी पुराने टाइम के या आज के टाइम के लोग भी इस पत्थर का यूज़ करते हैं अपने डेस्टिनी को मतलब देखने के लिए कि हम कितने दूर तक पहुँचे हैं, क्योंकि ये पूरी जो भी रोड होती है उसे सही तरीके से माप कर हमें बताती है ये हम कहाँ जा रहे हैं, हम सही जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं, कौन सा शहर पड़ रहा है, कौन सा गांव पड़ रहा है, ये सारी इन्फॉर्मेशन उनको इस जगह से मिल जाती है। तो ये पत्थर का मीनिंग क्या होता है, milestone का मीनिंग क्या होता है, आज हम समझेंगे कि इसके जो भी डिफरेंस कलर के जो भी कलर पाए जाते हैं वो क्यों होते हैं। एंड कई लोगों को ये पता ही नहीं होता कि इसके अलग-अलग कलर होने के डिफरेंस क्या है, इसके मीनिंग क्या है। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं और इस बारे में समझते हैं कि ये कलर डिफरेंस क्यों होता है। बेसिकली हमारे जो रोड्स होते हैं इंडिया में, उसमें बहुत सारे कलर्स के जो milestone पाए जाते हैं। बारे में समझते हैं कि कलर के डिफरेंस क्या होते हैं। सबसे पहले समझ लेते हैं कि जो ग्रीन कलर का milestone पाया जाता है स्टेट हाईवे को बताता है, जो एक राज्य को दूसरे राज्य से जोड़ने का काम करता है। यह राज्य सरकार और स्टेट गवर्नमेंट द्वारा बनाया जाता है और ये राज्य सरकार द्वारा ही इसका जो मेंटेनेंस होता है, इसकी जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उसे स्टेट गवर्नमेंट पूरी तरीके से इसे करती है। एंड सेकंड है
ऑरेंज एंड रेड कलर का दिखता है।
ऑरेंज कलर का जो milestone है, अगर आप डेस्टिनी को कवर करने की कोशिश करते हो और आप कभी रोड भूल जाते हो या आपके गूगल मैप में भी सही तरीके से नहीं बता रहा है, तो अगर आप भूल जाते हो तो आपको कभी भी ऑरेंज कलर का milestone दिखाई देता है तो वो रिप्रेजेंट करता है कि सामने आने वाला जो भी रोड के आने वाले जो भी हैं वो एक विलेज है। लाइक जब भी आप रोड में क्रॉस करते हो तो अगर आप विलेज को पहुंचने वाले रहोगे तो आपको सामने दिखाई देगा कि ये ऑरेंज कलर का जो भी milestone है वो ऑरेंज कलर का हुआ तो आप समझ जाओ कि ये प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के द्वारा बनाया गया है। एंड ये जो येलो कलर का milestone पाया जाता है जो basically yellow and white colour का होता है, राज्य सरकार या राज्य मार्ग पर होता है। सदैव देखा गया है कि ये नेशनल हाईवे को रिप्रेजेंट करता है। इसकी जो भी मेंटेनेंस रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो पूरी की पूरी केंद्र सरकार द्वारा होती है। एंड फोर्थ है ब्लैक एंड ब्लू कलर का milestone. ये ब्लैक एंड ब्लू दोनों साथ में क्यों बता रही हूँ, क्योंकि जो ये इसकी मीनिंग है वो सिमिलर होती है, बट इसे दो अलग-अलग कलर में बनाया जाता है।
वाइट कलर का कुछ इस प्रकार से दिखता है एंड ब्लू कलर का कुछ इस प्रकार से दिखता है। एंड ये ब्लू एंड वाइट कलर का जो स्टोन होता है बहुत बड़े सिटियों में यूज़ किया जाता है, जैसे दिल्ली, पुणे, मुंबई, इस सिटियों में ज़्यादातर ये स्टोन देखने को मिलता है। एंड ये सरकार प्रशासन द्वारा के अंदर बनाया जाता है। And five totally white colour का जो स्टोन पाया जाता है नॉन क्लासिफाइड रोड्स को रिप्रेजेंट करता है। यह अवर्गीकृत सड़क होता है। वह बाहर के जो भी सड़क होते हैं, जो रूरल एरिया के भी कह सकते हो आप, जो बनाया जाता है सड़क लोक निर्माण विभाग द्वारा। इसे पीडब्ल्यूडी जो राज्य शासन द्वारा लोकहित में आवश्यकता को देखते हुए बनाया जाता है। अगर कहीं सड़क नहीं है, उनको आवश्यकता होती है तो ये पीडब्ल्यूडी के द्वारा बनाया जाता है। एंड I hope आपको ये वीडियो बहुत हेल्पफुल होगी। एंड मैंने इसे सिंपल वे में समझाने की कोशिश करी है। एंड आपको कोई डाउट होगा तो मुझे कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हो। And thank.